हेलो ट्रेडर्स, तो दोस्तों अभी आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे double top के बारे में। double top एक चार्ट पैटर्न है और ये चार्ट पैटर्न की अगर बात करूँ तो ये बेसिकली एक Price action trading कहो या टेक्निकल एनालिसिस का टूल का या तो इसका हिस्सा है, यूँ हम कह सकते हैं। और double top pattern की अगर बात करें हम तो इसे हर कोई ढूंढता रहता है, चाहे कोई भी नया ट्रेडर हो या कोई पुराना एक्सपर्ट ट्रेडर हो। अगर डेली ट्रेड कर रहा कर, कर रहा हो या कोई स्विंग ट्रेड बना रहा हो, कोई लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म, तो इसे मतलब इस पैटर्न को हर कोई ढूंढता रहता है, इस सेटअप को। क्यों? क्योंकि ये जो है यहाँ से अगर मतलब एक ट्रेंड मतलब प्राइस का हमें इंडिकेशन देता है। ये double top आपको कब देखने को मिलेगा? जब एक अप ट्रेंड चालू है तभी आपको देखने को मिलेगा। और अप ट्रेंड में अगर ये double top आपको देखने को मिलता है, अभी आपको मैं आगे थोड़ा बताता हूँ कैसे ये दिखता है, कैसे बनता है। तो double top आपको एक तो देखो पहले रूल्स इसके मैं समझा दूँ थोड़ा। एक तो अप ट्रेंड चालू है तभी इसको फाइंड करना है। अगर डाउन ट्रेंड में आपको double top देखने को मिलता है तो फिर इसको एकदम फुली इग्नोर करेंगे। तो double top को एक ही बात याद रखना है कि अप ट्रेंड में अगर मिलता है तो ही हम वहाँ पे यूज़ करेंगे। दूसरा क्या है, इसके जो अभी आपको लेवल्स यहाँ पे हम मैं निकालना आपको सिखाऊंगा वो ब्रेक होता है तभी हम वहाँ पे एक ट्रेड प्लान करेंगे। और ये इसका इंडिकेशन सिंपली वही कि ये ट्रेंड अभी यहाँ से एक रिवर्सल आने वाला है, मतलब अप ट्रेंड चालू है तो यहाँ से अभी बियरिश ट्रेंड की शुरुआत होने वाली है। double top का मतलब क्या है, अभी सिंपली अगर आपको मैं यहाँ पे बताऊँ, ये थोड़ा ब्लैंक शीट पे मैं ले जाता हूँ। double top की अगर बात करें तो सिंपल इसमें और कुछ नहीं होता है, आपको एक double top देखने को मिलता है, या double top कहो या पीक कहो कि एक सिंपली यहाँ से अगर मैं समझाऊँ ड्राइंग करके तो एक अप ट्रेंड चालू था। अप ट्रेंड में कैसा स्ट्रक्चर होता है, एक हायर हाई हायर लो का ऐसा स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। तो अभी क्या होता है, ये हायर हाई हायर लो चालू था तो एक सर्टेन लेवल पे जाके एक हायर हाई तो बन गया, फिर से वहाँ से एक जाता है हायर लो बनाने के लिए, मतलब लोअर लो बनाने के लिए, और वहीं से फिर से एक दूसरी बार वो ऊपर की ओर जाता है। मतलब अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है कि double top यहाँ पे बना है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो अभी प्रीवियस हायर हाई बनाया था वही उसी लेवल्स के आसपास या तो फिर उसी लेवल्स पे या थोड़ा ऊपर नीचे रहेगा, वहीं से ये फिर से नीचे आ जाता है। मतलब क्या हुआ, एक जो हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन चालू था वो यहाँ पे ब्रेक हो गया और कहीं ना कहीं उसी एरिया के आसपास जो मतलब जो सर्टेन लेवल, मतलब पहले मान लो यहाँ पर ये सौ रुपया इस प्राइस का कीमत था इसी लेवल पे, जो पहले इसने प्रीवियस हाई यहाँ पे बनाया उसी सौ लेवल सौ रुपया प्राइस था इस स्टॉक का भाव। तो फिर से यहाँ से ये ऊपर जाता है, मान लो यहाँ पे 95 तक आया, पंचानवे रुपये तक, और फिर से ये जाता है। तो ये क्या करेगा, सौ रुपया है या तो एक सौ एक रुपया, एक सौ दो रुपया, वही कहीं से आसपास से ये वहाँ से फिर से रिजेक्शन लेगा और वहीं से फिर से गिरना स्टार्ट करेगा। मतलब क्या होता है कि एक अप ट्रेंड चालू था, हायर हाई का फॉर्मेशन चालू था और एक सर्टेन लेवल पे जाके ये फॉर्मेशन ब्रेक हो जाता है। मतलब एक मान लो कि सौ रुपये के प्राइस पे जाके ये रुक जाता है और वहाँ पे double top बना के, ऐसे डबल पीक बना के बार बार वहाँ से ये गिरने लग जाता है। मतलब दो बार ये गिरा, अभी क्या हुआ, ये फिर से नीचे आ रहा है। अभी तक double top कंफर्म नहीं है, हमें देखने तो मिल गया, अभी यहाँ पर हमें समझ में आ रहा है कि ये double top बनने यहाँ पे जा रहा है, रिजेक्शन ले रहा है। पर double top कंफर्म कब होगा कि जब हमारा ये जो प्रीवियस मतलब इसने ये लो लगाया था यहाँ पे, अगर देखोगे एक हायर हाई का हायर लो का फॉर्मेशन चालू था, तो जो प्रीवियस हमारा लोअर लो था, हायर लो मतलब वो वहाँ तक पहले जाना चाहिए। एक तो कंफर्म कब होगा, जब वो प्रीवियस स्विंग लो ब्रेक होगा यहाँ पर, तभी ये कंफर्म होगा कि ये हमारा double top यहाँ पे एक्टिवेट हो गया है। तो सिंपली आपको मतलब समझ में आ गया कि एक अप ट्रेंड चालू था और एक सर्टेन लेवल पे जाके वो डबल टी पीक बना के मतलब वहाँ पे एक ही लेवल से वो दो बार वहाँ से गिर जाता है और अपने जो प्रीवियस सपोर्ट लेवल है उसको वो ब्रेक करके नीचे की ओर कंटिन्यू करता है। तो ये हो गया हमारा आ, मतलब double top formation. अगर आपको यहाँ से मैं एक ड्राइंग भी आपको दिखाऊँ मैं कि ये आपको अगर यहाँ पर देखोगे कि ये सिंपल सा अभी मैं जो दिखाया वही है। क्या नोटिस यहाँ पे रखना है आपको, रूल्स आपको बता दूं कि एक अप ट्रेंड चालू होना चाहिए पहले तो। यहाँ पर आपको अप ट्रेंड चालू है, ये लाइन के द्वारा मैं आपको दिखाया अप ट्रेंड है ये हमारा। तो पहले क्या हुआ, इसने ये एक फर्स्ट टॉप बनाया यहाँ पे, मतलब हायर हाई का लो चालू था। जब तक ये दूसरा टॉप हमारा यहाँ पे बनेगा नहीं तब तक हमें पता नहीं चलेगा। तो इसने क्या किया, यहाँ पे एक लेवल पे आया और वहाँ से रेसिस्टेंस लिया इसने और नीचे आने लगा। तो ये हमारा फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे बन गया double top का। और फिर से एक नीचे आता है और जो higher high lower higher low का फॉर्मेशन चालू था तो एक लेवल पे जाके फिर से वहाँ पे वो सपोर्ट लेने लगता है। मतलब यहाँ पे सौ रुपया प्राइस था इस स्टॉक का और नाइन्टी पंचानवे पे आया ये, और ये फिर से यहाँ पे इस प्राइस के ऊपर मतलब सपोर्ट लिया और फिर से वो कहीं ना कहीं ऊपर जाने लगता है, अपना ट्रेंड कंटिन्यू करता है। और फिर से वही जो अभी आपको समझाया कि सौ रुपये के लेवल या उसके थोड़ा ऊपर नीचे भी रह सकता है, पर उसके आसपास होना चाहिए, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, है ना। तो यहाँ से अभी तीसरा पॉइंट हमारा, ये दूसरा पॉइंट हुआ। अभी तीसरा पॉइंट क्या हुआ, उसी सर्टेन लेवल से वो फिर से रेसिस्टेंस लेता है और फिर से वहाँ से गिर जाता है। मतलब क्या हुआ, दो बार यहाँ से गिरा, तो अभी नीचे आ रहा है। अभी ये हमारा double top यहाँ पे देखने को मिल गया, मतलब हमारा ये सौ सेकंड टॉप यहाँ पे हमारा ये क्रिएट हो गया। तो ये हमारा तीसरा पॉइंट हुआ। अभी क्या हुआ, अभी ये नीचे आ रहा है, यहाँ से रिजेक्शन लिया है इसने, तो हमें क्या करना है, सिंपल सा और कुछ नहीं, जो प्रीवियस सपोर्ट था हमारा, जो मतलब हायर लो, वहाँ पे एक सपोर्ट ड्रॉ कर देना है। सपोर्ट तो आपको सपोर्ट रेसिस्टेंस कैसे ड्रॉ करना है वो आपको क्लियरली पता है। तो यहाँ पे आप जाके सपोर्ट एक यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो। अभी क्या करना है, सिंपली हमें एक वेट एंड वॉच करना है कि किसका, जब तक ये सपोर्ट ब्रेक नहीं होता है, हमें जो सपोर्ट अभी मार्क यहाँ पे किया, अगर आपको यहाँ पे दिखाऊँ, यहाँ पे एक देखो सपोर्ट लाइन मैंने यहाँ पे ड्रॉ करी हुई है, तो जब तक ब्रेक नहीं होता है तब तक हमें यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करना है, और जब तक ये ब्रेक नहीं होता है तब तक हमें इसे double top कंफर्मेशन नहीं मानेंगे कि इसको, तब तक हम ये नहीं कहेंगे कि ये double top एक्टिव हुआ है या तो ये double top बना है। क्यों? क्योंकि कई बार आप देखोगे ये ऐसे बना, फिर से ये सपोर्ट लेवल पे आएगा, फिर से यहाँ से ऊपर जाएगा, फिर से नीचे आएगा, मतलब ये साइडवेज रेंज में कई बार आपने देखा होगा चला जाएगा, या तो फिर यहाँ पे क्या होगा, एक आया फिर से ये नया हाई बना देता है, मतलब अपना जो अप ट्रेंड चालू था कंटिन्यू करने लगता है। तो यहाँ पर ये तो आपको स्ट्रक्चर समझ में आ, आ गया कि ऐसे ये दिखना चाहिए हमें double top. इसका भी सिंपली अगर लॉजिक मैं आपको बताऊँ कि ये किस वजह से यहाँ पे बनता है, तो यहाँ पर अभी आपको लॉजिक बताओ, लॉजिक क्या होता है इसका कि बनने का कारण क्यों ये double top यहाँ पे क्रिएशन होता है। यहाँ पर क्या होता है, अप ट्रेंड चालू था, मतलब क्या है यहाँ पर सिंपली यहाँ पर बायर्स, मतलब यहाँ पे बुल्स के कंट्रोल में पूरा मार्केट है अभी तक। अभी तक कब तक है बुल्स के कंट्रोल में मार्केट, यहाँ पर अभी फिर से एक मिनट मैं यहाँ पे एक बार वो ब्लैंक में चला जाता हूँ, यहाँ पर ब्लैंक पेपर शीट में, तो यहाँ पर आपको अभी दिख रहा है, मैं आपको बताता हूँ कि ये एक बुल्स के कंट्रोल में मार्केट है। अभी higher high high low formation चालू है, तो अभी ये मान लो एक हायर हाई फॉर्मेशन बना, तब तक ये अभी बुल्स के मार्केट में कंट्रोल है। यहाँ से एक बार मतलब ये हमारा प्रीवियस सपोर्ट इसका रस है, वहाँ तक नीचे भी आया, अभी भी ये बुल्स के कंट्रोल में मार्केट है। और ये क्या होता है, अभी फिर से यहाँ पर गया और ये नीचे आया, इसका मतलब ये नहीं कि अभी बुल्स के कंट्रोल से चला गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर अभी बुल्स वीक पड़ने लगे हैं, मतलब यहाँ पे जो स्ट्रेंथ थी बुल में, जो कंटिन्यू वो हर एक स्विंग जो डीप आ रहा था, हर एक पुल बैक आ रहा था, रिट्रेसमेंट लेवल आ रहा था, वहाँ पे वो बाय कर रहे थे। तो यहाँ पे उन्होंने बाय तो किया, तो पहले ये जो क्वांटिटी में यहाँ पे बाय हो रहा था वो यहाँ पे अभी रुक गया। और दूसरा क्या होता है, एक तो बुल्स वीक पड़ गए, दूसरा क्या होता है यहाँ पर कि एक सर्टेन लेवल पे, मतलब मान लो कि एक बहुत ही बड़ी रैली आ गई अपर साइड और एक लेवल पे जाके मतलब जा रहा है ऊपर, चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, और कहीं ना कहीं मतलब अभी ऐसा तो है नहीं हर लोग बाय करते ही जाएंगे, बाय करते ही जाएंगे, कहीं ना कहीं तो वो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, पैसा तो घर वो निकालेंगे तो सही ना। तो यहाँ पर वो भी वो होता है कि यहाँ पर अगर देखो यहाँ किसी ने बाय किया था, यहाँ पर किसी ने बाय किया था, यहाँ पर किसी ने बाय किया था, तो वो लोग क्या करेंगे, यहाँ पर बेचने लगेंगे। मतलब जो बायर्स थे वो यहाँ पे अभी उनका माल यहाँ पे निकालने लगे और नए बुल्स कुछ आ रहे थे लोग, वो बस यहाँ तक कि नीचे लेने गए, पर यहाँ पर जो तादाद में लोग यहाँ पे जिस जिन्होंने बाय किया था वो यहाँ पर बेचने लगे। और दूसरा क्या होगा, एक नए लोग आएंगे, नए थर्ड पर्सन आएगा, कौन आएगा, शॉर्ट सेलर। शॉर्ट सेलर आपने सोचा होगा कि मान लो कि सौ रुपये के भाव का स्टॉक है, वो वहाँ से बेच देगा और नब्बे पे जाके बाय कर लेगा। मतलब जैसे जैसे स्टॉक का प्राइस कम होगा उसको वैसे फ़ायदा होगा। अगर आपने नए ट्रेडर हो तो आपने कैसा सुना होगा कि अगर नब्बे पे मैंने लिया है तो उसका प्राइस बढ़ेगा तो मेरे को प्रॉफिट होगा। और शॉर्ट सेलर में क्या होता है, वो महंगे पे बेचता है और सस्ते में खरीदता है। मतलब पहले से वो बेच देता है, बाद में वो जाके जब सस्ता भाव होता है तब वो खरीदता है। तो वो यहाँ पर शॉर्ट सेलर भी आने लगते हैं। तो यहाँ तो ये तो क्लियर हो गया। यहाँ पर अभी क्या हुआ कि शॉर्ट सेलर की एंट्री हो गई, मतलब एक यहाँ पर ये डबल पीक यहाँ पर बन गए, बुलर्स बुल्स यहाँ पे वीक हो गए, परंतु ये सपोर्ट लेवल हमने मार्क कर दिया। अभी भी यहाँ पर कंफर्म नहीं हुआ है कि पूरे तरह से यहाँ पर बुल्स वीक हो गए हैं और यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल होने लगेगा। तो हमें सिंपल सा क्या करना है, वेट एंड वॉच करना है कि अभी ये double top तो यहाँ पर हमें देखने को मिल गया, थोड़ा इंडिकेशन यहाँ पे समझ में आ गया कि यहाँ पर सेलर्स की एंट्री हो गई है और एक जो नया हाई, ये हायर हाई फॉर्मेशन बना रहे थे, कहीं ना कहीं उस पैटर्न को यहाँ पे ब्रेक कर दिया है। तो यहाँ पर क्या होगा, एक बुल्स में कॉन्फिडेंस कम होगा। बाकी क्या होगा, जो नए लोग यहाँ पे एंट्री करने की सोच रहे थे वो भी नहीं होगा। पर यहाँ पे अभी क्या होगा, जो जिन जिन लोगों ने यहाँ पे बाय किया था, हालांकि आपको मैं पहले बताया तो हर मतलब हंड्रेड परसेंट लोगों ने तो यहाँ पे कहीं बेचा नहीं होगा, कि कुछ लोगों ने यहाँ पे वेट किया होगा कि अभी और ऊपर जाएगा वहाँ पे जाके मैं बेचूंगा। तो वहाँ पे ये क्या होगा, ये एक नया हाई नहीं बना पाया और फिर से ये नीचे यहाँ से गिर गया। तो इन लोगों को जो बचा के रखा था कि जो मतलब कोई सौ क्वांटिटी लेके बैठा था, पचास यहाँ पे बेच दिया था, पचास रखा गया, पचास में और आगे जाके मतलब डेढ़ सौ के भाव के जाके मैं बेचूंगा। तो अभी यहाँ पे क्या हुआ, फिर से ये सौ से नीचे गिर गया, फिर से नाइन्टी फाइव आ गया। तो अभी जो यहाँ नीचे से बाय किए थे वो भी यहाँ पर बेचने लगे, कि मतलब यहाँ पे सप्लाई बढ़ने लगेगा और बी एस की एंट्री हो जाएगी पूरी तरीके से, मतलब एक बुल्स यहाँ पे हट जाएंगे और ये हमारा जो सपोर्ट लेवल हमने मार्क किया था वो कहीं ना कहीं ये ब्रेक हो जाएगा, स्ट्रक्चर ब्रेक हो गया। अभी यहाँ पे हमारा कंफर्म होता है कि ये double top हमारा एक्टिवेट हो गया है। तो अभी एंट्री कैसे करनी है, एंट्री का सिंपल सा और कुछ नहीं है आपका। अगर हमारा डेली आप मार्केट एनालिसिस वीडियो देखते होगे तो यहाँ वहाँ पे मैं आपको हर रोज़ बताता हूँ कि हर एक लेवल पे हमें मतलब एंट्री कब बनानी है कि लेवल ब्रेक होता है और वो एक रिट्रेसमेंट दे के फिर कंटिन्यू करता है तो ही हम बाइंग साइड के लिए जाएंगे। तो ये हमारा सिंपल सा फंडा हो गया यहाँ पर एंट्री का। एंट्री कब बनाए, double top हमारा एक्टिवेट हो गया, ब्रेक तो हो गया सपोर्ट। तो अभी सिंपल सा हमें वेट एंड वॉच करना है, रिट्रेसमेंट का वेट करना, वेट करना है कि फिर से वो सपोर्ट जो हमारा था अभी इसके लिए क्या बन जाएगा, रेसिस्टेंट। तो वो एक रेसिस्टेंट के पास जाएगा, रिट्रेसमेंट करेगा, फिर से रिजेक्शन लेगा और कंटिन्यू करेगा वो डाउनफॉल का। मतलब हमारा ये क्या हो गया कि एक हायर हाई चालू था और वो पैटर्न यहाँ पे ब्रेक हो गया और यहाँ पे अभी क्या हुआ, double top बन गया और double top को क्या हुआ, ब्रेक किया और फिर से रेसिस्टेंट मतलब जो सपोर्ट था उसको अभी रेसिस्टेंट बन गया, रेसिस्टेंट को रिटेस्ट करने गया और फिर से ये नीचे आने लगा। मतलब अभी यहाँ ये क्या हुआ, एक हायर हाई, एक higher low, higher high, sorry ये लोअर हाई हायर लो का अभी लोअर लो फॉर्मेशन यहाँ पे बनने लगता है। मतलब लोअर लो लोअर हाई का फॉर्मेशन यहाँ पे बनने लगता है। अभी lower low lower high formation किसका फॉर्मेशन, वो स्ट्रक्चर हमें क्या दर्शाता है, अगर आपने हमारा वीडियो देखा होगा, मैंने मार्केट स्ट्रक्चर के ऊपर वीडियो बनाया है, तो ये लोअर लो लोअर हाई का फॉर्मेशन हमें क्या दर्शाता है, एक डाउन ट्रेंड का। तो यहाँ पे हमें कंफर्म हो जाता है कि यहाँ से अभी एक डाउन ट्रेंड कंटिन्यू मतलब ये चालू हो गया है। तो यहाँ पे हम सिंपल सी और कुछ नहीं करेंगे, या तो फ्यूचर बेचेंगे या तो फिर पुट बाय कर लेंगे आप, या तो फिर आप स्टॉक वो करें तो स्टॉक को सेल करेंगे सीधा, आप कुछ भी कर सकते हो। तो ये सिंपल सा फंडा होता है यहाँ पे कि बायर्स वीक हो गए, यहाँ पर अभी सेलर्स की एंट्री हो गई, अभी सेलर्स के कब्जे में मार्केट आ गए हैं। अभी इसके कुछ नमूने अगर आपको मैं दिखाऊँ, हालांकि मैं गूगल से डाउनलोड करके मैं डाला है क्योंकि अभी चार्ट के ऊपर ढूंढने जाता थोड़ा अभी आ, है ना, तो थोड़ा टाइम लग सकता था। लाइव में यहाँ पे आके दिखाता मैं चार्ट के ऊपर, कभी कभार मैं आपको दिखाऊंगा आगे, क्योंकि अभी ये पूरा हमारा ये सीरीज ख़त्म होगा। आपको अगर पता होगा डेली वीडियो हमारे देखते होगे तो प्राइस एक्शन का ट्रेडिंग मतलब कोर्स का हमारा सीरीज चालू है और ये वीडियो उसी का ही भाग है। अभी आगे और भी चार्ट पैटर्न मैं आपको समझाऊंगा जो मोस्ट पावरफुल पैटर्न है जिससे हर कोई ट्रेड करता है, हर कोई ढूंढता रहता है अपने ट्रेडिंग सेटअप के लिए। तो आगे भी मैं यहाँ पे चार्ट पैटर्न आपको अलग अलग चार्ट पैटर्न जो मोस्ट पावरफुल है, जो ज़्यादा काम आएगी बुलिश या बियरिश, वो आपको मैं यहाँ पे समझाऊंगा। तो चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दो, और वीडियो को आपने लाइक नहीं किया और आप अभी तक वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को पहले लाइक कर दो और आप अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। तो अभी ये चार्ट का एग्जाम्पल यहाँ पर मैं कुछ फोटो के द्वारा मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर सिंपली आपको क्या देखने को मिल रहा है कि एक अप ट्रेंड चालू था और जो आपको अभी समझाया कि डबल पीक यहाँ पर देखने को मिला, जो आपको कैंडल स्टिक में अभी आपको समझा रहा हूँ कि ऐसे आपको चार्ट के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो ये double top यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। और हमने किया गया यहाँ पे जो सपोर्ट बना वहाँ पे हमने सपोर्ट पे ये मार्क कर दिए। यहाँ पर ये क्या होता है, सपोर्ट ब्रेक हुआ और ये रिट्रेसमेंट और ये हमें कंटिन्यू होता हुआ देखने को मिल रहा है। मतलब हम क्या करेंगे, ये हमारा सपोर्ट ब्रेक हुआ यहाँ पर, ये रिट्रेसमेंट लेने गया तो हम यहाँ पर एंट्री का हम यहाँ पर मार्क कर देंगे कि जब अभी हमारा ये लास्ट स्विंग लो है ब्रेक होगा तभी हमारा एंट्री बनेगा। तो यहाँ पर अभी लास्ट स्विंग लो कहाँ पे ब्रेक हो रहा है, इसी कैंडल में, मतलब ये वाली कैंडल जो आपको देखने को मिल रही है। तो अभी इसी कैंडल्स की लास्ट, मतलब ये मान लो कि हम पाँच मिनट टाइम फ्रेम के देख रहे हैं, तो पाँच मिनट जब ये कैंडल क्लोज होने में मान लो कि कुछ सेकंड बाकी है, पाँच दस सेकंड बाकी है, तब हमें पता चल जाएगा कि ये अभी ये इसके नीचे क्लोजिंग देगा ही देगा। तो वहाँ पे हमें उसी लास्ट सेकंड में वहाँ पे एंट्री हम बना लेंगे और वहाँ पे हमारा ट्रेड डाउन साइड के लिए कंटिन्यू हो जाएगा। तो अभी टारगेट के लिए कैसे रखना है, टारगेट के लिए देखो, टारगेट आपको एक तो अपने रिस्क रिवॉर्ड्स के हिसाब से आप ट्रेड प्लान कर सकते हो। टारगेट की मतलब अगर one is to two, one is to four, one is to one आप ऐसे भी ट्राई कर सकते हो। दूसरा क्या है, दूसरा अगर आपको मैं बताऊँ तो इसको आपने मान लो कि यहाँ पे एंट्री ली तो आपको उसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ भी आप कंटिन्यू कर सकते हो। मतलब अभी यहाँ पे ये एक हायर हाई का फॉर्मेशन चालू था, अभी ये ब्रेक हो गया, यहाँ से अभी लोअर लो का फॉर्मेशन चालू हो गया, तो हम ये ट्रेल करके करते जाएंगे। सिंपली कैसे कि मान लो हमने यहाँ पर एंट्री बनाई, ये सॉरी यहाँ पर एक मतलब ये हमारा double top ये क्रिएट हुआ और यहाँ से अभी एक ये स्ट्रक्चर अभी ये क्रिएट होने लगा। तो हमने यहाँ पे एंट्री बनाई, मान लो ये रिट्रेस के बाद हमने यहाँ पर एंट्री बनाई, तो स्टॉप लॉस हमारा क्या रहेगा, तो मान लो हमने इसी कैंडल पे एंट्री बनाई, तो ये लास्ट इसने स्विंग कहाँ के क्रिएट किया था, मतलब इसका जो सपोर्ट एरिया था ये रेसिस्टेंट होगा और वहीं पे ये रिट्रेसमेंट एरिया था, तो वहीं पे हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट क्या रहेगा, सिंपली एक तो वन इज टू वन, मतलब यहाँ पर आप वो भी आप बना सकते हो। दूसरा क्या रहेगा हमारा कि ये मान लो कि एक हायर हाई का फॉर्मेशन बनाता हुआ ऊपर जा रहा था, तो हम क्या करेंगे, प्रीवियस सपोर्ट जहाँ जहाँ था वो हम यहाँ पे मार्क करके कर लेंगे कि ये हमारे टारगेट रहेंगे। मतलब हमने मान लो दस क्वांटिटी यहाँ पे बाय की, दस स्लॉट बाय किया या दस स्टॉक बाय किया, यहाँ पर हमने सेल किया, तो हम मान लो कि ये फर्स्ट सपोर्ट आया, हो सकता है वहाँ पे वहीं से भी सपोर्ट लेके फिर से ऊपर भाग जाए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर दस क्वांटिटी ली थी, पाँच क्वांटिटी यहाँ पे बुक कर दी, बाकी हम ट्रेल करेंगे। स्टॉप लॉस हमारा यहाँ पर था पहले, अभी वो स्टॉप लॉस आ जाएगा, भाव टू भाव, कॉस्ट टू कॉस्ट आ जाएगा। दूसरा क्या होगा, पाँच क्वांटिटी जो हमारी बची वो कॉस्ट टू कॉस्ट आ गया। अगर मान लो यहाँ से ऊपर चला जाता तो हम कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाएंगे, या तो फिर वहाँ से हम ट्रेल करते जाएंगे नीचे। मान लो फिर से अभी सपोर्ट ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट टारगेट हमारा क्या रहेगा, नेक्स्ट सपोर्ट हम ढूंढने की, नेक्स्ट सपोर्ट लास्ट टाइम कहाँ पे लिया था, तो ऐसे आप ट्रेल करते जाते हो जा सकते हो स्विंग टू स्विंग।
या तो फिर फिर आप अपने रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से जो आप फिक्स कभी कभार कुछ लोग रखते हैं कि मैं वन इस टू वन ही लेके निकल जाऊंगा, बाकी चाहे मार्केट कहीं भी जाए वो उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। दूसरा अगर आपको स्ट्रक्चर दिखाओ कि आपको ऐसे भी देखने को मिल सकता है, मान लो ये हमारा अप ट्रेंड चालू था, मतलब यहाँ से अप्रैल ही चालू थी और कहीं ना कहीं ये double top यहाँ पे ये बनता हुआ देखने को मिला। ऐसा नहीं है कि क्लियरली आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा double top, आपको ऐसे भी देखने को मिलेगा। ये आपको क्लियर यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर आप देखोगे तो ज़्यादा क्वांटिटी में कैंडल है, मतलब तो ये double top इसे हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखो स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आया, एक फिर से छोटा सा फुल बैक रिट्रेसमेंट यहाँ पर हमें दिखाया और वहीं से ये डाउन ट्रेंड यहाँ पे कंटिन्यू होने लगा। और आप जैसे कि मैंने बताया कि टारगेट आप ये प्रीवियस सपोर्ट था तो आप यहाँ पर ये सपोर्ट पे भी टारगेट बुक कर सकते हो, या तो फिर आप इसको जैसे कि आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस या कुछ कुछ क्वांटिटी बुक करते जाओ वैसे आप बुक करके आप भी आप वहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। तो ये सिंपल सा सेटअप है double top का <clears throat> और आपको सिंपली प्राइस के साथ यहाँ पे चलना पड़ेगा, इसको क्लोजली देखना पड़ता है। और आप मतलब अगर नए ट्रेडर हो या नए हो और सीधे आप इसको मतलब ट्रेड करने जाओगे, हो सकता है शुरुआत में आपको लॉस भी हो सकता है और दूसरा क्या रहेगा आपको थोड़ी दिक्कत भी आ सकती है। मतलब आप जैसे जैसे पुराने हो गए, बार बार ऐसा नहीं है कि ये हर टाइम आपको लॉस देगा, इसको आप बार बार मतलब आप ट्राई करो, बार बार आप ट्रेड करो, पहले तो आप पेपर ट्रेड करो, पर जैसे इसको आप बार बार आप करोगे तो आपको एक प्रैक्टिस हो जाएगी, आपको एक टाइमिंग का पता चल जाएगा, क्योंकि इसमें सारा खेल टाइमिंग का ही है। अगर टाइम पे आप एंट्री एग्जिट कर रहे हो तो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे प्रॉफिट होगा। तो ये सारा खेल टाइमिंग का है, तो आपको बार बार प्रैक्टिस करते रहना, पेपर ट्रेडिंग करो या तो फिर छोटी सी क्वांटिटी में यहाँ पे आप ट्रेड प्लान करो तो आप एक दिन सक्सेसफुल यहाँ पे बन जाओगे। तो बस ये सिंपल सा हमारा double top पे व्यू था, ये हमारा double top chart pattern था आज का। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।